आज हम दो function देखते हैं, एक scanf, दूसरा है printf तो अभी कहा है कि printf जो है simply क्या होता है, हमें बस कुछ भी हमें print कराना होगा, तो उसके लिए हम use करते हैं तो यहाँ पे hash include, मैंने first line लिखी, यहाँ पे main, main function हो गया, इसका block start हो गया, यहाँ से उसके बाद यहाँ पे मैंने क्या लिखा, printf my name is, printf xyz, printf and your name, printf sum तो यह चार line हमने लिखी है, मतलब अगर simply एक line लिखे तो अभी हमारा complete program हो जाता तो यहाँ पे बस एक और चीज मतलब बतानी थी मुझे, इसलिए मैंने 3-4 line लिख दी तो यहाँ पे क्या है, कि hash include stdio.ch यह जो हता है, यह हमारा जैसे हमें पता है, यह क्या है header file होती है, उसके बाद जो है, यह header file क्या होता है, इसमें जो library functions है जैसे यह printf हो गया, इसका जो definition है, वो इस library function में define है इसलिए हम use करते हैं, यहाँ पे printf, तो अब क्या होगा, यह printf function है, यह इसके अंदर जो होता है यह ध्यान रहे कि यह function है, यह parenthesis से close है, और जो भी हमें print करने हैं, तो वो हम double quotes के बीच में लिखेंगे और वो हमारा as it is print हो जाएगा, तो जो हमारा console होगा, जो output screen होगा, वहाँ पे output आएगा, my name is my name is, फिर यहाँ पे क्या है printf, तो यह क्या होगा, x, y, z, यह जितने सारे चीज़ है न, यह पूरे एक line में print हो जाएगा, तो अब अगर हमें क्या है कि next line में print करनी है, तो हमें एक, जो next line होगा, यहाँ पे printf, slash n जो की बताया था, तो हम slash n यूज़ करेंगे, तो जो control है, हमारा यहाँ था पहले, अब वो new line में आ जाएगा, और उसके बाद फिर यहाँ पे print करेगा, and your name is, और फिर sum, और नहीं तो हम यह भी कर सकते हैं, कि in line भी हम यूज़ कर सें, जैसे यहाँ पे sum है, तो यहीं पे हम अगर slash n यूज़ कर दें, हमारा इसके पहले, तो जो हमारा control है, यह जो print करने से पहले, उसका next line में आ जाएगा, तो यह simply हमारा एक हो गया basic program, जो printf के थ्रू हम यूज़ कर सकते हैं, अब क्या है कि, एक दूसरा program देखते हैं उसमें हमें क्या देखना है, कि जैसे scanf, एक value लेना है और हमें print करना है, तो उसके लिए भी same होगा, हम क्या use करेंगे, hash include जो है, वो तो हमें use करना है, total, जितने सारे हमारे program है, then हमारा main function, अब क्या है, कि जैसे एक integer, एक variable ले लिया, मैंने a, यह जिकल नहीं है, यहापे ह यहापे मैंने user को, बस show कर देंगे, कि enter a number, यहापे हमने mention कर दिया, अब क्या है, कि scanf, यहापे percent, और यह value किस तरह की तरह का है, integer type का, तो हम या तो d या i use कर सकते हैं, और scan कर रहे है, इसलिए ampersand का sign लेंगे, और a का address हो जाएगा, मतलब a देंगे, तो a में जो value है, अब आ गया, जो user ने दिया, suppose की user ने 5 दिया, और enter कर दिया, जैसे जब run होगा तब, अब इसको जो हम क्या करेंगे, दुबारा से हम print कर देंगे, कि your value is, अब ध्यान रहे कि जो भी हम double quotes के अंदर लिखते हैं, वो हमें print हो जाता है, तो value is, लेकिन उसने जितना user ने दिया है, उतना हमें print करना है, तो हम फिर से यहाँ पर format specifier का use करेंगे, और integer है, तो d लिख देंगे, लेकिन यह d है, इसके place पर क्या आएगा, तो वो जो हमारा जिसमें a में जो यह store है, वो print करना है, तो यह हमारा complete program हो गया, वो output आजाएगा, उसी तरीके से अगर suppose कि हमारे पास तीन variable है, a, b, c, और इस तीनों में कुछ न कुछ value assign है, और सारे को हमें print करने है, तो हम यहाँ पर लिख सकते है, print f, percent d, percent d, and percent d, यहाँ पर ध्यान रहे हमें space देश भी सकते हैं, नहीं भी देश सकते हैं, यहाँ पर मतलब हमें जैसे output म स्क्रीन पर चाहिए वह दे सकते हैं, और यहाँ पर मैंने लिखा c, b, a, तो यहाँ पर क्या है कि जो इसका corresponding मतलब जो है, जैसे यहाँ पर, क्या है कि जो first d है, तो यहाँ पर जो first मिलेगा, c वाला, वो value print हो गया, यह second है, तो यहाँ वाला, इससे match करेगा, यहाँ वाला, तो यह हमारा simple एक प्रोगाम हो गया, हम इसके थुरू, हम कोई भी अप्रोगाम में, हम scanf और printf यूज कर सकते हैं, यह बस syntax के लिए एक basic सा हो गया, इसके बाद हम धीरे धीरे, हम थोड़े बड़े करते जाएंगे प्रोगाम, और इसी तरीके से, और भी हम बहुत सारे प